एक मई के आशीर्वाद में आप सबका स्वागत है। परमात्मा हमारे नाज नखरे और बचपने को हटाना चाहते हैं और इसलिए हमें याद दिलाते हैं कि हद के नाज नखरों से निकल, हद के मतलब कि हम जो दुनियावी चीज़ों से अपने आप को अटैच करते हैं, रिलेट करते हैं, इच्छाएँ रखते हैं, उसके बाद अगर वो नहीं मिलती हैं, वो प्राप्ति नहीं होती तो हम हद के नाज नखरों में आ जाते हैं। तो हद के नाज नखरों से निकल रूहानी नाज में रहने वाले प्रीत बुद्धि भवा। तो परमात्मा से प्रीत बुद्धि कब होते हैं? जब हम दुनियावी इच्छाएँ ना रख करके तब भी परमात्मा को प्यार करते हैं। ये नहीं कि कोई इच्छाएँ पूर्ति नहीं हुई तो फिर हमने परमात्मा को इतना याद करना छोड़ दिया, और जब हमें प्राप्तियाँ हो रही हैं तो हम वाह वाह परमात्मा कर रहे हैं, वाह वाह भगवान कर रहे हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि कई बच्चे हद के स्वभाव संस्कार के नाज नखरे बहुत करते हैं। हद के स्वभाव, हद के संस्कार क्या हो सकते हैं? हद के स्वभाव में हमारा कोई भी कार्य, कोई भी व्यक्ति, कोई भी रिलेशनशिप में अगर हमारी बात ना मानी जाए या हमारे आइडियाज़ ना माने जाए या हमारे तरीके से, तौर तरीके से ना चले वो चीज़, और यही अगर हम संस्कार अगर यूज़ करते हैं तो अगर वो नहीं होता है तो फिर नाज नखरे दिखाते हैं। जहाँ मेरा स्वभाव, मेरे संस्कार ये शब्द आता है, वहाँ ऐसे नाज नखरे शुरू हो जाते हैं। मेरे पास यही नेचर है, मैं ऐसी बोलता हूँ, मैं ऐसी बोलती हूँ, मेरे को यही चीज़ बुरी लगती है, मेरे को ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है, या मुझे मेरे अनुसार होना चाहिए था, ऐसे तुमने मानना चाहिए था। परमात्मा कहते हैं कि ये मेरा स्वभाव, मेरे संस्कार, क्या करूँ, फंसा हुआ हूँ, फंसी हुई हूँ, ऐसे ही होता है मेरे साथ में, क्या करें, मेरे से सहन नहीं होता। ये सारी चीज़ें परमात्मा कहते हैं ये नाज नखरे शुरू हो जाते हैं ऐसे बच्चों के। ये मेरा शब्द ही फेरे में लाता है। फेरा मतलब चक्रव्यूह में फंस जाता है। हम अपने खुद के ही चक्रव्यूह में फंसते हैं कह कह करके ये तो मेरे तो नेचर ही ऐसी, क्या करूँ, हो जाता है, कंट्रोल नहीं होता है, संस्कार ही ऐसा है मेरा। तो परमात्मा कहते हैं तुम जितना कमांड देते जाओगे अपने मन बुद्धि को, मैं ऐसी हूँ, मैं ऐसा ही करता हूँ, ऐसे ही करता हूँ, या ऐसी ही मेरी नेचर है, तो परमात्मा कहते हैं और पक्का होता जाता है, ये तुम्हारे नाज नखरे हैं, ये तुम्हारा बचपना है। लेकिन जो बाप से भिन्न है, लेकिन जो बाप से भिन्न है वह मेरा है ही नहीं। परमात्मा के गुण और शक्तियाँ और संस्कार जो हमारे अंदर शुरुआत में आदिकाल में भरे हुए थे, वो ये कमजोरियों के नहीं थे। तो परमात्मा कहते हैं कि लेकिन जो बाप से भिन्न है, क्योंकि परमात्मा ने अगर भरे होंगे तो परमात्मा के ही वो गुण संस्कार होंगे, वही शक्तियाँ होंगी, उसमें नाज नखरे नहीं होंगे, उसमें अभिमान, क्रोध, ईर्ष्या, घृणा नहीं होगी। तो परमात्मा कहते हैं कि जो भिन्न है परमात्मा से, मेरे दी हुई चीज़ें जो तुम्हें हैं, अगर उसे तुम्हारे अंदर कुछ अलग संस्कार, अलग नेचर है, इसका मतलब वो मेरी चीज़ें नहीं, वो रावण की चीज़ें हैं, मतलब शैतान की चीज़ें हैं।
तो लेकिन जो बाप से भिन्न है, वो क्या होगी? शैतान की बातें होंगी, रावण की बातें होंगी। वह मेरा है ही नहीं, उसको मानना ही नहीं कि ये मेरा संस्कार है, क्योंकि परमात्मा ने नहीं दिया, वो रावण ने हमें संस्कार सिखाए हुए हैं। क्रोध करना, ईर्ष्या करना, नफरत करना, घृणा करना, आलस्य करना, अलबेला कर, अलबेलापन करना, फ्रस्ट्रेट होना, इरिटेट होना, ये सारी चीज़ें रावण की है, परमात्मा की नहीं है। ये समझना ज़रूरी है। तो उसको हम मेरा कैसे कह सकते हैं? क्योंकि परमात्मा के अगर हम बच्चे हैं और उन्होंने हमें रचा है, तो हम रावण की चीज़ को मेरा कह के हम अपने आप को परमात्मा का बच्चा नहीं कह सकते। फिर उसको हमें ठुकराना है और परमात्मा के गुणों को, शक्तियों को अपनाना है। मेरा स्वभाव बाप के स्वभाव से भिन्न हो नहीं सकता, राइट? इसलिए हद के नाज नखरे से निकल, रूहानी नाज में रहो। हद के नाज नखरे मतलब कि हम जो कि अटैचमेंट के द्वारा हम चीज़ें जो प्राप्त नहीं होती है, लोगों से अटैचमेंट हो, चीज़ों से अटैचमेंट हो, सेवा से अटैचमेंट हो, अपने खूबियों से अटैचमेंट हो, अपने टैलेंट से अटैचमेंट हो, तो उस समय हम नाज नखरे करते हैं बहुत ज़्यादा, है ना। रूठ जाएंगे, फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, इरिटेट हो जाएंगे, रौब चलाएंगे, है ना, बॉसीनेस करेंगे। इसलिए हद के नाज नखरे से निकल, रूहानी नाज में रहो। रूहानी नाज क्या होगा? परमात्मा, जो परमात्मा देगा, नाम मानचन अगर वो देंगे देंगे, नहीं देंगे नहीं देंगे, because वो जानते हैं मेरे लिए ठीक क्या है। धन संपत्ति मिलेगी मिलेगी, नहीं मिलेगी नहीं मिलेगी, क्योंकि वो जानते हैं मेरे को कितना चाहिए कितना नहीं चाहिए। प्रीत बुद्धि बन, मोहब्बत की प्रीत के नखरे भल करो। तो परमात्मा की प्रीत बुद्धि बन, मोहब्बत, परमात्मा से मोहब्बत है तो फिर हमारे अंदर वो नेगेटिव रावण के शैतान के संस्कार हो ही नहीं सकते। तो, तो वो नाज नखरे जो है, प्रीत के नखरे भल करो परमात्मा से। omshanti.